Welcome to V classes guys. दोस्तों आज हम general science के क्लासेस करने वाले हैं और बताना चाहूँगा दोस्तों कि ये जो Classes होगा, ये जो क्वेश्चंस होंगे दोस्तों वो आपके एग्जाम बेस्ड होगा, ठीक है। Excise constable exam based questions होंगे, ठीक है। और ये आप इतना याद रखो दोस्तों कि अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस करवाए हैं, जैसे कि झारखंड जीके के क्लासेस हमने करवाए हैं, ठीक है, जनरल नॉलेज के क्लासेस करवाए हैं, ठीक है, झारखंड जीके का फिफ्टी क्वेश्चंस, ये फोर्टी क्वेश्चंस, ठीक है। तो हम जितने भी क्वेश्चंस करवा रहे हैं दोस्तों वो एग्जाम बेस्ड करवा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। तो आज भी हम लोग general science का जो है दोस्तों वो ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछने वाले हैं। तो हम लोग बीस क्वेश्चंस आज देखने वाले हैं और ये सारे क्वेश्चंस मैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि हम लोग विथ एनालिसिस करते हैं, ठीक है, विथ एनालिसिस क्लासेस करते हैं। और यहाँ से आप जानते हो दोस्तों, आप अगर क्लासेस कर रहे हो मेरी तो आपको पता होगा कि एक क्वेश्चन से एक क्वेश्चन में हम लोग दोस्तों दो तीन क्वेश्चन को कवर करते हैं, या तो फिर एक अगर एक ऑप्शन को हमने बताया दोस्तों तो इस ऑप्शन के बारे में हम लोग पूरा डिटेल जानेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग को हम लोग क्लासेस को करते हैं और यहाँ से आप बहुत बहुत सारी चीज़ों को गेन कर पाओगे, ठीक है। तो जो भी चैनल पर नए हो दोस्तों वो सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना, ठीक है, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो होगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी, ठीक है। तो हम लोग टाइम को ना गवाते हुए सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों, देखो निम्नलिखित में से किस श्वेत विट्रियोल के नाम से जाना जाता है? श्वेत विट्रियोल, तो आपको ये पता होना चाहिए दोस्तों, ये जो है जिंक सल्फेट, ठीक है। अब देखो जिंक सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है, केमिकल फार्मूलाज क्या होता है, देखो Z N S O four, ठीक है। ये जो है दोस्तों जिंक सल्फेट का ये रासायनिक सूत्र है, ठीक है। ये एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, आपसे ये भी पूछा जा पूछा जा सकता है दोस्तों कि जिंक सल्फेट का केमिकल फार्मूला क्या है, रासायनिक सूत्र जो है दोस्तों क्या है, तो Z N S O four आपको याद रखना है, ठीक है। देखो जिंक सल्फेट क्या है, एक अकार्बनिक यौगिक है, ठीक है, अकार्बनिक यौगिक है, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है इस क्वेश्चन से, बस इतना ही। और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, ठीक है। बात करते हैं केसर पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होता है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ये जो है वर्तिकाग्र, ठीक है। वर्तिकाग्र को आप एक तरीके का कलंक भी बोल सकते हो, ठीक है। वर्तिकाग्र को हम कलंक भी बोलते हैं, ठीक है। देखो ये केसर जो है दोस्तों क्या है, केसर एक प्रकार का मसाला है, ये मसाला के कैटेगरी में केसर को रखा गया है, ठीक है। और देखो एक क्रॉक्स सैटिव्स होता है, क्रॉक्स सैटिव होता है दोस्तों, उसके फूल से प्राप्त होता है हमें ये केसर, ठीक है। क्रॉक्स सैटिव्स, क्रॉक्स सैटिव्स आपको याद रखना है कि एक प्रकार का फूल है, उससे हम प्राप्त करते हैं और ये मसाला के कैटेगरी में यूज़ किया करते हैं, रख रखा जाता है केसर को। इतनी सी बात आपको ध्यान रखना है। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो थर्ड क्वेश्चन है कि नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बांधने वाले बल को क्या कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो है प्रबल नाभिकीय बल कहा जाता है, ठीक है। अब देखो प्रबल नाभिकीय बल वह बल है दोस्तों जो नाभिक नाभिक में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को एक साथ बांधता है, ठीक है।
एक साथ बांधने का काम करता है दोस्तों न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को प्रबल नाभिकीय बल। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। देखो ये गुरुत्वाकर्षण वालों में आ, ये गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण वालों में, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण वालों में, गुरुत्वाकर्षण वालों में दोस्तों ten to the power thirty eight गुना जो है दोस्तों अधिक स्ट्रांग होती है, मजबूत होती है, ठीक है। तो इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। तो चलो अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। देखो किसी पिंड के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं? किसी पिंड के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल को क्या बोलते हैं? तो ये दोस्तों रेखीय संवेग बोलते हैं। और ये दोस्तों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। देखो रैखिक संवेग शरीर के द्रव्यमान और उसमें वेग का गुणनफल होता है, ठीक है। शरीर के द्रव्यमान, शरीर के द्रव्यमान और उसके वेग का गुणनफल है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो है दोस्तों P equal to M into V को हम P equal to M V लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों ये फार्मूलाज हैं। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखो science में ज़्यादा कुछ है नहीं, तो science में आप जो है अभी जो है झारखंड सीजीएल में जो है दोस्तों, झारखंड सीजीएल में अभी जो है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछा हुआ था, ठीक है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछा हुआ था, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस न देकर दोस्तों थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछा हुआ था झारखंड सीजीएल में, ठीक है। तो हो सकता है दोस्तों कि जो है आपके एग्जामिनेशन में जितने भी science के क्वेश्चन आने वाले हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन जो भी आने वाले हैं दोस्तों, वो सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकल होगा, ठीक है। न्यूमेरिकल हो सकता है कि न्यूमेरिकल एक या दो क्वेश्चन पूछ ले, लेकिन न्यूमेरिकल पूछने के ज़्यादा कम चांसेस हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा पूछने के चांसेस हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ आपको बिलीव करना है दोस्तों, ठीक है, यहाँ आपको बिलीव करना है दोस्तों कि ये जो सारे क्वेश्चंस हैं ये आपके एग्जाम बेस्ड हैं, ठीक है। तो आपके एग्जामिनेशन में ज़रूर पूछे जाएंगे। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। तो शुरू से अंत तक सेशन को जरूर देखना है और मेरे साथ कनेक्टिविटी ज़रूर बनाए रखना है दोस्तों। डेली डे टू डे दोस्तों Classes हो रही हैं, ठीक है। और Classes यहाँ से आप करके दोस्तों बहुत कुछ के, बहुत सारे क्वेश्चन को गेन कर सकते हो, ठीक है। चलो बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पिंड के उत्प्लावन के बराबर है, ठीक है। तो फाइव का जो सी ऑप्शन है विस्थापित द्रव का भार, ठीक है। अब देखो ये जो है दोस्तों पिंड के उत्प्लावन के बराबर होता है विस्थापित द्रव का भार। ये दोस्तों ये जो है आर्कमिडिक्स, आर्कमिडीज सिद्धांत भी बोलते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है दोस्तों कि आर्कमिडीज का सिद्धांत भी इसको बोलते हैं, ठीक है। और देखो आर्कमिडीज का सिद्धांत क्या होता है दोस्तों कि जब कोई पिंड आंशिक रूप से या पूरी तरह से तरल में डूब जाता है तो उसे एक उत्प्लावन का अनुभव होता है, ठीक है। आइए तो आपने पढ़ा होगा दोस्तों, ठीक है, जो पिंड द्वारा विस्थापित तरल के भार के बराबर होता है, ठीक है।
तो आप मेरी जो है दोस्तों वॉइस पे दोस्तों फोकस करो, ठीक है, वॉइस पे फोकस करो ज़्यादा। मैं ज़्यादा कुछ नहीं लिख सकता दोस्तों, ठीक है, क्योंकि आ, मेरे पास वैसे साधन नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको जो भी प्रोवाइड करता हूँ दोस्तों, जो भी टीच करने की कोशिश करता हूँ दोस्तों, वो इनफ होगा और वो ये सारी चीज़ें बेस्ट होगी आपके लिए, ठीक है। तो आप मेरे साथ कनेक्टिविटी बनाए रखें, मेरा सपोर्ट ज़रूर करो करें, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, छिपकली की सबसे बड़ी जो है जीवित प्रजाति कौन सी है? छिपकली की सबसे बड़ी जीवित प्रजाति की बात करें दोस्तों तो ये कोमोडो ड्रैगन है, ठीक है। तो कोमोडो ड्रैगन आपको याद रखना कि छिपकली की सबसे बड़ी जीवित प्रजाति यही है, ठीक है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो सेवन क्वेश्चन की बात करें तो मैग्मा के ठंडा होकर जमने से किस प्रकार की रॉक बनती है? तो देखो रॉक जो होते हैं दोस्तों वो तीन तरीके के होते हैं, आपको पता होना चाहिए। सेडिमेंट्री रॉक हो, इग्नेशियस रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक, ठीक है। तो यहाँ जो क्वेश्चन है दोस्तों, ठंडा होकर जमने की जो प्रक्रिया है दोस्तों, ये इग्निस इग्नियस रॉक में मिलती है, ठीक है। इग्नियस रॉक बोलते हैं, आग्नेय चट्टान बोलते हैं इसको, ठीक है, आग्नेय चट्टान बोलते हैं इसको, इतनी सी बात ध्यान रखनी है, ठीक है। अब देखो थोड़ा बहुत हम लोग कुछ जान लेते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो है दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि ये जो है आग्नेय चट्टान क्या है, तो तीन तरीके के होते हैं, मैं हिंदी में बता देना चाहता हूँ। देखो सेंटी सेंटिमेंटल रॉक, इग्नियस रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक, ठीक है। हिंदी में होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि आग्नेय चट्टान, आग्नेय चट्टान, ठीक है, अवसादी चट्टान, ठीक है, और रूपांतरित चट्टान, ठीक है, रूपांतरित चट्टान, ये तीन तरीके के चट्टान होते हैं। और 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 बताना चाहूँगा दोस्तों कि देखो आग्नेय चट्टान की बात करें, ठीक है, अब देखो आग्नेय चट्टान की बात करें, आग्नेय चट्टान में दोस्तों दो टाइप के चट्टान होते हैं, ठीक है, ठीक है। इसमें अंतर्वेदी आग्नेय चट्टान होता है, एक बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान होता है, ठीक है। मतलब कि एक होता है दोस्तों इंट्रंसिव, ठीक है, इंट्रंसिव इग्नियस रॉक, ठीक है, और एक होता है दोस्तों एक्सट्रासिव इग्नियस रॉक, ठीक है, एक्सट्रासिव एक्सट्रासिव इग्नियस रॉक होता है, ठीक है। तो बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है। और देखो जो है इंट्रसिव में देखोगे आप, अगर अंतर्वेदी में देखोगे दोस्तों तो इसमें जो है टायराइट, ग्रेनाइट और पिगमाइट मिलते हैं, ठीक है। और ये जो है बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान जो होता है दो, दोस्तों एक्सट्रासिव इग्नियस जो होता है, इसमें बेसाल्ट और टफ मिलते हैं, ठीक है, बेसाल्ट और टफ मिलते हैं। तो इस तरीके से ध्यान में रखना है। चलो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो एट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो दुनिया के पहली एंटीबायोटिक की खोज करने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम था? तो ये जो है दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार science में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। ये तो दोस्तों अलेक्जेंडर जो है तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है दोस्तों, ये दुनिया की पहली एंटीबायोटिक की खोज करी थी, ठीक है। इतनी सी बात ध्यान रखनी है। और बताना चाहूँगा दोस्तों कि जो है एडवर्ड जेनर की बात करें, देखो एडवर्ड जेनर की बात करें दोस्तों, ये जो है एडवर्ड जेनर जो है दोस्तों ये टीकाकरण की खोज करी थी, ठीक है, टीकाकरण का आविष्कार किया था, ठीक है, टीकाकरण। और ये कब करी थी दोस्तों? तो ये सत्रह सौ उनचास से करी थी, अठारह सौ तेईस इनका शासनकाल है, तो सत्रह सौ उनचास में हम करी थी, इतने से बात ध्यान रखना है। एडवर्ड जेनर टीकाकरण का आविष्कार करी थी। लुई पास्चर की बात करें तो टीके की करी थी, ठीक है, टीके की। टीकाकरण और टीके में बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस है, तो आपको याद रखना है कि लुई पास्चर टीके की खोज करी थी, एडवर्ड जेनर ने टीकाकरण की खोज करी थी। अब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग तो आपको हमने बता दिया दोस्तों कि जो है एंटीबायोटिक की खोज करी थी, ठीक है। तो इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। चलो बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो देखो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? Largest organ of human body, ठीक है। तो ये सबको पता है दोस्तों, ये बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये क्या है? स्किन, त्वचा, ठीक है। तो स्किन आपको याद रखना है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है, largest organ of human body, ठीक है। अब ये तो बात हो गई बड़ी की, ठीक है। अब छोटी की बात करें दोस्तों, अगर छोटा छोटा जो दोस्तों लार्जेस्ट ऑर्गन की बात करें, छोटे ऑर्गन की बात करें तो क्या होता है दोस्तों? सबसे छोटे की बात करें दोस्तों, ये ऑर्गन मैं बोल रहा हूँ, तो ऑर्गन की बात करें दोस्तों तो ये होता है पीनियल ग्रंथि, ठीक है। पीनियल पीनियल ग्रंथि होता है, ठीक है। पीनियल ग्रंथि क्या होता है दोस्तों? देखो ये चावल के दाने का साइज का मस्तिष्क के पास होता है, ठीक है, मस्तिष्क के पास होता है, चावल के दाने के साइज का होता है, ठीक है। और यह दोस्तों मेलाटोनिन जो होता है, मेलाटोनिन, ये मेलाटोनिन नामक जो है दोस्तों इसका प्रोडक्शन करता है, उत्पादन करता है और ये नींद को नियंत्रित करता है। ये जो मे, मेलाटोनिन है दोस्तों, ये क्या करता है? ये नींद को नियंत्रित करने का काम करता है। अब देखो इतना तो हो गया। अब आपसे पूछ, पूछा जाएगा दोस्तों कि सबसे छोटी हड्डी जो है दोस्तों मानव की सबसे छोटी छोटी हड्डी क्या होता है? तो स्टेपिस, ठीक है, स्टेपिस आपको पता है। और बड़े की बात करें, बड़े और मजबूत की बात करें दोस्तों, बड़े और मजबूत की बात करें तो क्या है? फीमर, ठीक है, ये सबको पता होगा। ये सारी चीज़ें क्वेश्चन जो है दोस्तों सारे पूछे गए हैं, ठीक है। चलो बात करते हैं टेंथ क्वेश्चन की। तो रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंगें किस प्रकार की तरंगों का उदाहरण है? तो ये दोस्तों सूक्ष्म तरंगे जो है दोस्तों, ठीक है, माइक्रोवेव्स जो होते हैं, माइक्रोवेव्स जो होते हैं दोस्तों, इनका उदाहरण है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलो बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। हर क्वेश्चन में दोस्तों एनालिसिस नहीं कर सकते, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन हमने करवाए हैं, एक ही दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं दोस्तों जो हम एनालिसिस नहीं करवाते, ठीक है। चलो बात करते हैं कि एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकेंड घूर्णन किससे मापी जाती है। तो इलेवन की बात करें दोस्तों तो ये जो है स्ट्रोब स्ट्रोबोस्कोप, ठीक है। तो ये स्ट्रोबोस्कोप जो है दोस्तों एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकेंड घूर्णन जो है दोस्तों ये माप सकते हैं। जैसे कि जो दोस्तों एरोप्लेन की बात करते हो ना, एरोप्लेन की बात करते हो तो उसके चक्के की जो आ, माप है दोस्तों और स्ट्रोबोस्कोप का यही मतलब, ठीक है। अब देखो बात करते हैं कि ये बैरोमीटर का क्या मतलब है दोस्तों, ठीक है। बैरोमीटर से क्या मापा जा सकता है? तो देखो वायु दाब मापी जो होता है, वायुमंडल के दबाव को हम मापते हैं, ठीक है। वायु दाब मापी, ये आप याद रखना, ठीक है। वायुमंडल के वायुमंडल के दबाव को हम मापते हैं, ठीक है। एनीमोमीटर क्या है दोस्तों, ठीक है, एनीमोमीटर क्या है? तो एनीमोमीटर की बात करें तो हवा की गति की गणना करने को यूज़ किया जाता है ये, ठीक है। हवा की गति को हवा की गति को गणना करने को यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखो हाइग्रोमीटर का क्या यूज, यूज़ है, तो हाइग्रोमीटर दोस्तों हवा में नमी का जलवाष्प की जलवाष्प की मात्रा को मेज़र करता है। हवा में जो है दोस्तों नमी की नमी की जलवाष्प की मात्रा को मेज़र करता है क्या, हाइग्रोमीटर, ठीक है। तो I hope कि दोस्तों आप सब समझ रहे होंगे, ठीक है। तो ये बहुत क्लासेज जो हैं दोस्तों बहुत ज़बरदस्त क्लासेज हैं, ठीक है, ज़बरदस्त क्लासेज हैं दोस्तों, आपको ये शेयर करना चाहिए। जो भी आपके भाई दोस्त फ्रेंड जो भी आप एक्साइज कांस्टेबल की तैयारी करते हैं या फिर झारखंड पुलिस की तैयारी करते हैं दोस्तों, वो आप ये क्वेश्चंस को शेयर कर सकते हो, ठीक है। सेशन को आप शेयर कर सकते हो और जितना हो सके दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, और <clears throat> अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करो, ठीक है। अब चलो बात करते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन निम्न में से कौन प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है। ये सबको पता है दोस्तों, ये ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये देखा गया होगा आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन जो भी है दोस्तों आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये मच्छर की बात करें दोस्तों तो प्लाज्मोडियम परजीवी का जो वाहक है दोस्तों वो मच्छर है, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं कि अब इससे इतना ही। चलो अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बात करते हैं कि पृथ्वी के घूर्णन की गति कितनी है दोस्तों। तो ये जो ए ऑप्शन देख सकते हो 28 किलोमीटर प्रति मिनट, ठीक है। A option will be right answer of this question. अब देखो मैं बोलना चाहूँगा दोस्तों कि जो भूमध्य रेखा पे जो भूमध्य रेखा पे जो घूर्णन गति है पृथ्वी का दोस्तों वो 28 किलोमीटर प्रति मिनट है, ठीक है, ठीक है। अब देखो मैं बताना चाहूँगा पृथ्वी के बारे में और भी कि ये घूर्णन एक दिन में दोस्तों एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लेता है दोस्तों, तो 24 आवर थर्टी सेवन मिनट, ठीक है, ठीक है, 24 आवर 37 मिनट लगते हैं दोस्तों, इतना चक्कर लगता है। और दोस्तों अर्थ जो है अपने अक्ष पे 25 डिग्री झुका हुआ है, ठीक है, ये सबको पता है। अब देखो मंगल ग्रह की बात करें, देखो मंगल के जो मार्स है दोस्तों, मार्स ग्रह की बात करें, मार्स प्लेनेट की बात करें दोस्तों, तो इसकी आपसे पूछा पूछा जाएगा दोस्तों कि जो पर किलोमीटर आवर जो है दोस्तों इसकी पर किलोमीटर आवर कितनी स्पीड है मंगल ग्रह की, तो आठ सौ अड़सठ किलोमीटर जो है दोस्तों किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये चलती है। सेकंड की बात करें तो फाइव फाइव किलोमीटर प्रति सेकंड आप इतना देख सकते हो, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं ज्योग्राफी में दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप आपको समझना चाहिए, ठीक है। ज्योग्राफी बहुत ही इंटरेस्टेड सब्जेक्ट है दोस्तों, ठीक है, इंटरेस्टेड सब्जेक्ट है और उसमें आप दोस्तों एक अलग ही दुनिया में जीते हो, ठीक है। तो आपको ज्योग्राफी पढ़ना चाहिए, ठीक है, इंटरेस्ट लेना चाहिए। चलो बात करते हैं फोर्टीन क्वेश्चन की। तो निम्न में से किस वैज्ञानिक ने विकासवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? विकास विकासवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन जो करने वाले साइंटिस्ट थे दोस्तों वो डार्विन थे, डार्विन है, ठीक है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है, डार्विन के बारे में आपको पता होना चाहिए। चलो बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो 15 क्वेश्चन देख लेते हैं कि जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन होता है, तो ये दोस्तों बढ़ जाता है, ठीक है।
आ, देखो अगर लोहे में दोस्तों, लोहे में लोहे के किसी भी चीज़ में मतलब लोहे में अगर जंग लगती है दोस्तों तो क्या होगा उसका, उसके उसके वेट में क्या परिवर्तन होगा, तो वेट तो बढ़ेगा ना दोस्तों, ठीक है। तो ये बढ़ जाती है, ठीक है। इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं दोस्तों आए क्वेश्चन की, और ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको पता होना चाहिए। देखो किस यंत्र के द्वारा सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है, और ऐसे क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों हमें आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो है ये फोटोवोल्टिक सेल यूज़ करते हैं, ठीक है। किस यंत्र के द्वारा दोस्तों ये जो है फोटोवोल्टिक सेल के द्वारा सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित कर किया जाता है, ठीक है। और ये जो चीज़ें देख रहे हो, Daniell cell, dry cell, galvanic cell, ठीक है, ये तीनों सेल्स जो हैं दोस्तों ये एक ही हैं, मतलब कि विद्युत ऊर्जा को रूपांतरित किया जाता है, ठीक है, सौर ऊर्जा को रूपांतरित किया जाता है विद्युत ऊर्जा में, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ों चीज़ें भी एक ही हैं। चलो बात कर लेते हैं सेवनटीन क्वेश्चन की। तो कम तापमान को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? कम तापमान को जो आ, कम मेज़र आ, कम टेम्परेचर जो है दोस्तों इसको मेज़र करने के लिए कौन से यंत्र को का यूज़ किया जाता है? तो ये जो है दोस्तों क्रायोमीटर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। क्रायोमीटर तो आप समझ गए हो, ठीक है। अब देखो इसमें जो है दोस्तों, देखो पायरोमीटर क्या होता है, देखो पायरोमीटर का क्या यूज़ होता है, तो देखो पायरोमीटर जो है दोस्तों हाई टेम्परेचर को मापने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये तो कम टेम्परेचर जो है दोस्तों, लो टेम्परेचर को मापने के लिए क्या किया जाता है, तो क्रायोमीटर का यूज़ किया जाता है। अगर हाई टेम्परेचर की बात करें दोस्तों तो वो पायरोमीटर होता है, ठीक है। ये मैं लिख देता हूँ, हाई टेम्परेचर के लिए दोस्तों मेज़र करने के लिए ये पायरोमीटर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखो क्रायोमीटर तो हो गया, ठीक है, क्रायोमीटर हो गया। अब चलो ठीक है दोस्तों, ठीक है, इससे इतना ही, और आगे हम लोग बात करते हैं, ठीक है। हाइग्रोमीटर, आई होप कि दोस्तों हमने हाइग्रोमीटर बता दिया था, ठीक है। अब चलो बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है, ठीक है। कांच का दोस्तों महत्वपूर्ण घटक की बात करें तो ये जो रहने वाला दोस्तों सिलिका है, और ये भी दोस्तों पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर आप ये क्वेश्चन देख रहे हो दोस्तों, आपने अगर एग्जामिनेशन दी हुई है jssc, किसी भी jssc के एग्जामिनेशन को, तो दोस्तों ये ये क्वेश्चन आपने देखा होगा, ये सारे क्वेश्चन आपने देखे होंगे, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर सिलिका है दोस्तों, कि कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक जो होता है वो सिलिका होता है, ठीक है। अब चलो इसे इतना ही बात करते हैं नाइनटीन क्वेश्चन की। तो पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया था? पदार्थ का परमाणु सिद्धांत की बात करें दोस्तों तो ये जो दिया हुआ था ये जॉन डाल्टन ने दिया हुआ था, ठीक है। परमाणु का पदार्थ का परमाणु सिद्धांत याद रखना है जॉन डाल्टन, ठीक है। अब चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। This is the last question of the session. देखो बात करते हैं अल्जाइमर रोग मानव शरीर के किस अंग को मुख्य रूप से प्रभावित करता है? अल्जाइमर जो अल्जाइमर की बात करें दोस्तों तो ये जो है मस्तिष्क का जो पार्ट होता है दोस्तों, इस पार्ट को इफेक्ट करता है, ठीक है, इस पार्ट को इफेक्ट करता है, प्रभाव डालता है इस पर, ठीक है। अब देखो बात करते हैं कि दोस्तों कितने और भी बहुत सारी बहुत सारी ऐसे डिजीज़ हैं दोस्तों, बहुत सारी डिजीज़ हैं जो प्रभावित करते हैं हमारे बहुत सारे अंगों को, ठीक है। जैसे कि बात हम मान लेते हैं कि निमोनिया, ठीक है, निमोनिया की बात करें तो ये क्या प्रभावित करती है दोस्तों, तो ये ये प्रभावित करती है फेफड़ों को, ठीक है, फेफड़ों को प्रभावित करती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि दोस्तों जो है स्कर्वी क्या करती है, ठीक है, तो स्कर्वी क्या प्रभावित करती है दो, दो, दोस्तों, तो ये दांतों और मसूड़ों को करती है, ठीक है, दांतों और मसूड़ों को करती है, ये सबको पता होना चाहिए, ठीक है, स्कर्वी की बात करें तो। और बात करें दोस्तों गठिया की, तो गठिया की बात करें दोस्तों गठिया की, तो ये जोड़ों पे प्रभावित करती है, जोड़ों को दोस्तों ये प्रभावित करती है, ठीक है। अब देखो बात करते हैं डेंगू की, तो डेंगू तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, डेंगू तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि डेंगू जो है ये बहुत ही खतरनाक होती है। डेंगू दोस्तों जो है यकृत, मस्तिष्क और हृदय तीनों को प्रभावित करती है, ठीक है, यकृत, मस्तिष्क और हृदय तीनों चीज़ को प्रभावित करती है, आपको इतनी सी बात याद रखनी है। पोलियो तो आपको पता होगा दोस्तों कि जो है पोलियो सबसे ज़्यादा पैरों को प्रभावित करती है, शरीर के किसी भी अंग को इफेक्ट कर सकती है पोलियो, पर पैर को सबसे ज़्यादा जो है दोस्तों ये पोलियो में इफेक्ट करती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। अब चलो बात करते हैं दोस्तों, ये जो है आखिरी सेशन था, मतलब कि सेशन एंड होता है। और दोस्तों I hope कि दोस्तों आपने बहुत सारे यहाँ से क्वेश्चन को गेन करी होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन क्वेश्चन हमने दोस्तों ऐसे ही सेशन हमने स्टार्ट करी है, तो सेशन कैसा लगा ये ये दोस्तों कमेंट आप कर सकते हो, ठीक है, कमेंट कर सकते हो कि आगे सेशन दोस्तों किस टाइप का चाहिए, अगर ऐसे ही चाहिए तो ठीक है। अभी हमने बहुत सारे क्वेश्चन को हमने गेन बहुत सारे क्वेश्चन को हमने कवर किया हुआ दोस्तों, जैसे कि झारखंड जीके का जो भी है एनालिसिस के साथ किया हुआ है फिफ्टी क्वेश्चन, ठीक है। और जीके का बात करें, जनरल नॉलेज की बात करें दोस्तों फोर्टी क्वेश्चन, तो ये भी हमने एनालिसिस के साथ किया हुआ है। अभी हमने आज से science का क्लासेस किया हुआ है, तो ये भी विथ एनालिसिस ट्वेंटी क्वेश्चन हमने किया है, ठीक है। अभी अगला सेशन जो होगा दोस्तों मैथमेटिक्स का होगा, ये भी दोस्तों टेन क्वेश्चन होगा, और ये सारे क्वेश्चंस जो है दोस्तों ज़बरदस्त क्वेश्चन होंगे, आपके एग्जाम बेस्ड होंगे, ठीक है। और इससे पहले हमने जो है दोस्तों, इससे पहले अभी जो जि, जिनका हिंदी है दोस्तों लैंग्वेज सेकंड जो है दोस्तों, जिनका क्षेत्रीय भाषा आपने सेकंड पेपर में हिंदी यूज़ किया है दोस्तों, वो आप इस सेशन को आप मेरे साथ फॉलो कर सकते हो आप मुझे, क्योंकि दोस्तों मैं हिंदी को भी ज़बरदस्त तरीके से स्टडी कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रोवाइड करने की आपको जो भी कंटेंट होता है दोस्तों बेस्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। तो टेलीग्राम से भी आप लिंक करना ना भूलें दोस्तों, टेलीग्राम से आप मेरे साथ ज़रूर जुड़े। वहाँ पे डे टू डे दोस्तों अपडेट मैं देते रहता हूँ, या तो वीडियो की वीडियोस की बात करो या अपडेट की बात करो, वहाँ पे मैं डे टू डे अपडेट देता रहता हूँ, ठीक है। तो टेलीग्राम पे भी आपको ज़रूर फोकस करना है, ठीक है। तो इस तरीके चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ या लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।